नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? 7 दिसंबर 2020 के Daily Current Affairs डिस्कशन में आपका स्वागत है। पहली news, J and K administration seeks review of order of Roshni Act. सबसे पहले तो समझिए Roshni Act है क्या। Roshni Act बोलते हैं Jammu and Kashmir state land vesting of ownership to the occupants act 2001। पहले मैं कई बार अपने एडिटोरियल्स में और Current Affairs में इसको बना चुका हूं। नेशनल कॉन्फ्रेंस की गवर्नमेंट, जिसके चीफ मिनिस्टर थे फारूक अब्दुल्ला साहब, उन्होंने लगभग नाइनटीन नाइंटीज़ में इस एक्ट को लेके आया था। इस एक्ट के थ्रू डिस्काउंटेड रेट्स पे, कम दामों पे जो स्टेट की जमीन थी उसको स्टेट के लोगों में बांटा गया। बट कहीं ना कहीं इस Roshni Act को बहुत क्रिटिसाइज किया गया, क्योंकि जो आम लोग थे, आम जनता थी, आम किसान थी, उसको ज़्यादा ज़मीनें नहीं मिली, लेकिन जो बड़े-बड़े ब्यूरोक्रेट्स थे, बड़े-बड़े पॉलिटिशियंस थे, उसको इस Roshni Act के अंदर बहुत सी ज़मीनें दी गई। और अभी जो प्रेजेंट गवर्नमेंट है जम्मू एंड कश्मीर की, जो कि यूनियन टेरिटरी बनने के बाद आई है, उसने कहीं ना कहीं इन नामों को पब्लिश भी किया है कि देखिए इस Roshni Act के नाम पे कितने पॉलिटिशियंस ने ज़मीनें हड़प रखी हैं। हाई कोर्ट का जजमेंट भी आया था 9 अक्टूबर को, जिसने 2001 के Roshni Act को नल एंड वॉइड बोला union territory of Jammu and Kashmir में, और साथ-साथ अथॉरिटीज को यह भी बोला हाई कोर्ट ने कि आप ऑक्यूपेंट्स, ये जो गवर्नमेंट लैंड के ऑक्यूपेंट्स हैं ना Roshni Act के अंदर, इनके ओनरशिप राइट्स को रिवोक करिए और इस लैंड को प्रॉपर तरीके से रीऑर्गेनाइज करके जरूरतमंद लोगों के लिए आप अवेलेबल करवाइए। लेकिन यहाँ पे जम्मू एंड कश्मीर का जो एडमिनिस्ट्रेशन है, जो कि ऑब्वियसली बात है यूनियन गवर्नमेंट की बात सुनता है, उसने ये बोला है कि देखिए पुराने Roshni Act में ज्यादातर जो जमीनें थी वो पॉलिटिशियंस को बांटी गई, वेल्दी लैंड ग्रैबर्स को बांटी गई, रिच को बांटी गई, बट कहीं ना कहीं कुछ जमीनें लैंडलेस कल्टीवेटर्स को बांटी गई, इंडिविजुअल्स को बांटी गई जो कि किसान है, जो कि स्मॉल एरियाज में अपनी छोटी सी जमीन लेके छोटा सा घर बना के अपनी खेती बाड़ी करके जिंदगी जी रहे हैं। तो यहाँ पे सरकार एक बहुत अच्छी चीज कर रही है। सरकार ये बोल रही है कि इन दो क्लासेस ऑफ पीपल को हम लोग सेम बेंचमार्क में मेजर नहीं करेंगे, हम इनके बीच में डिस्कस करेंगे, यानी अमीर को एक साइड और जरूरतमंदों को एक साइड, और जो जरूरतमंद हैं उनकी जमीन को हम छीनने की कोशिश नहीं करेंगे, उनकी जमीन हम छीनेंगे नहीं, लेकिन जो पॉलिटिशियंस हैं, ब्यूरोक्रेट्स हैं, बिजनेसमैन हैं, जो कि इलीगल ऑक्यूपेंट्स हैं इस रोशनी लैंड के, उनको नोटिस दे दिया गया है कि आप अपनी जमीन तुरंत खाली करिए। तो ये गवर्नमेंट का मैं कहूंगा एक बहुत अच्छा ऑर्डर है, क्योंकि कहीं ना कहीं गरीब पिसता है इस हाई लेवल की पॉलिटिक्स में, तो इससे जो कश्मीर के लोग हैं उनको ये थोड़ा भरोसा आएगा कि हाँ भाई ये जो सरकार आई है उनके लिए कुछ करने की कोशिश कर रही है। जनरल स्टडीज पेपर 3 में चीज़ आपको काम आएगी। आगे बढ़ने से पहले वीडियो पर लाइक का बटन दोस्तों, अगर अब तक आपने चैनल को शेयर और सब्सक्राइब ना किया हो तो कर दीजिए। मेरे द्वारा बनाई गई और वीडियोस को देखने के लिए आप चैनल पे ज्वाइन बटन दबा के मेंबर बन सकते हैं, मेरी भी थोड़ी हेल्प हो जाएगी, आपको वीडियोस मिल जाएंगे। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, आपकी जिन डाउट्स का जवाब दूंगा। Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए, वहां पे आपको लेक्चर की पीडीएफ मिल जाएगी। अब बात करते हैं Meghalaya village turns oasis into cold mine desert. देखिए मेघालय में अच्छा खासा पानी बरसता है। मेघालय की अगर आप इकोलॉजी देखोगे काफी अच्छी इकोलॉजी है, लेकिन मेघालय में एक समय के बाद चीजें बहुत खराब हो गई। ये होल देख रहे हैं यहाँ पे जो आपको नजर आ रहा है, लेफ्ट साइड वाला फिगर देखिए जहाँ पे ईंटें पड़े हैं, ये बच्चे वाला फिगर नहीं, दूसरा वाला, यहाँ पे एक छेद दिख रहा है। इस छेद के अंदर मैक्सिमम एक आदमी घुस सकता है। कभी-कभी तो ऐसा होता है कि एक पूरा आदमी नहीं घुस पाता, एक छोटा बच्चा घुस पाता है।
इसके अंदर घुस के कोल की माइनिंग करी जाती है। इसको बोला था Rat Hole Mining, यानी एक ऐसा होल जिसके अंदर एक आदमी बड़ी मुश्किल से घुस पाए और आदमी नहीं घुस पाए तो बच्चे को घुसेड़ के अंदर से जाके कोयला निकाल के माइनिंग करते हैं। ये Rat Hole Mining north eastern states में काफी फेमस थी, लगभग 10 साल पहले। मेघालय में तो ज्यादा ही फेमस थी। हालांकि मेघालय में इस Rat Hole Mining को एनजीटी ने बैन कर दिया, लेकिन उसके बाद भी इलीगल तरीके से Rat Hole Mining चल रही है। मैंने इस इशू को पहले एडिटोरियल्स में कवर किया है। Rat Hole Mining पहले ऑर्गेनाइज थी, पहले Rat Hole Mining के ऊपर सरकार टैक्स लेती थी, सब कुछ ऑर्गेनाइज था। नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने क्या बोला कि Rat Hole Mining हम मेघालय में बंद कर रहे हैं। 2014 में एनजीटी ने बैन लगाया। अभी बैन तो लग गया, बट मेघालय में इलीगल तरीके से Rat Hole Mining चलती रही। जो एनवायरमेंटल रेगुलेटर्स थे उनको पैसा देके करप्शन से मुंह बंद कर दिया गया, क्योंकि कहीं ना कहीं बहुत सारा पैसा जुड़ा हुआ था इस Rat Hole Mining के साथ। लेकिन यहाँ पे एक गांव है, एक इलाका है जिसका नाम है Moolamylliang. Moolamylliang नाम का ये जो गांव है ये तबाह हो चुका था Rat Hole coal mining की वजह से। लेकिन कहीं ना कहीं ये जो गांव है जो कि मेघालय की ईस्ट जैंतिया हिल डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है, अब ये एक क्लीन और ग्रीन डॉट बन के उभर के आया है। Rat Hole Mining के चलते कहा जाता है कि मेघालय की जो ओवरऑल जियोलॉजी है ना, लोकल इकोलॉजी को इरिवर्सिबल डैमेज हुआ है। लेकिन इस डैमेज के बीच में भी Moolamylliang ने अपने आप को साफ करके दिखाया है। बट उसके बावजूद एपमॉम पाचियांग जो कि एक स्कूल टीचर है Moolamylliang के, इनका ये बोलना है कि ये जो विलेज है 960 लोगों का, कहीं ना कहीं हमने अपने इस विलेज को साफ किया है, हमने अपनी सराउंडिंग्स को क्लीन किया है, रहने लायक किया है, लेकिन अभी भी केवल 30% काम हुआ है, अभी भी हमको बहुत काम करना है। तो आप सोचिए दोस्तों, मेघालय एक ऐसी जगह जहां के आसपास के विलेजेस में आज की डेट में इलीगल तरीके से Rat Hole Mining चालू है, वहीं पे बीच में एक ऐसा विलेज निकल के आता है जो कि अपने आप को साफ कर रहा है। ये बहुत बड़ी बात है। Rat Hole Mining एक ऐसा टर्म है जिसमें हैजार्डस और आर्डस माइनिंग टेक्निक का इस्तेमाल किया जाता है। माइनर्स क्रॉल करके जाते हैं अंडरग्राउंड टनल्स में जो कि 4 से 5 फीट होते हैं डायमीटर में, और डीप सीम में एक एक्स से खोद के कोयला निकाल के बाहर निकालते हैं। चिल्ड्रन भी घुसते हैं यहाँ पे कोयला निकालने के लिए। जैंतिया कोल माइनर्स और डीलर एसोसिएशन ने क्या बोला है कि 60,000 कोल माइनर्स हैं 360 villages of East Jaintia Hills district में, और इनमें से एक विलेज Moolamylliang होता था, लेकिन जब से एनजीटी ने अप्रैल 2014 में इस माइनिंग को बैन किया है, Moolamylliang ने अपने आप को काफी सुधारा है। ओके, लेकिन भैया एनजीटी की बैन के चलते, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया, इलीगल माइनिंग बंद नहीं हुई है डिस्ट्रिक्ट में। कहीं ना कहीं Moolamylliang जैसे कुछ बहुत लिमिटेड पॉकेट्स हैं जहां पे माइनिंग को बंद किया गया। Moolamylliang में भी जो विलेज की डिसीजन मेकिंग बॉडी थी उसमें कुछ यंगर लोग सामने आए, उन्होंने सीधे सीधे बोला कि हम ये Rat Hole Mining नहीं करेंगे, हम अपने विलेजेस को साफ रखेंगे। तो Moolamylliang बस एक एक्सेप्शन है, ऐसे बहुत से आज की डेट में गांव हैं जो कि अभी भी Rat Hole Mining की वजह से काफी परेशान है। Environmental pollution and degradation general studies paper 3 के अंदर ये चीज आपको काम आएगी।
फिर नेक्स्ट न्यूज, सीरम इंस्टीट्यूट ने इमरजेंसी यूज ऑथराइजेशन मांगा है कोविशील्ड के लिए। Serum Institute of India AstraZeneca की मेडिसिन डेवलप कर रही है और इस एस्ट्राजेनेका की मेडिसिन डेवलपमेंट के इंडिजीनियस, देखिए एस्ट्राजेनेका की जो वैक्सीन है उसका इंडिया में ट्रायल करा रहा है सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया, और सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने drug controller general of India से इमरजेंसी यूज ऑथराइजेशन मांगा है। तो Serum Institute of India is the first indigenous company to apply for emergency use authorisation from DCGI. पहली इंडिजीनियस कंपनी है। तो क्या इससे पहले कोई दूसरी कंपनी है जो कि अप्लाई कर सकती है इमरजेंसी यूज ऑथराइजेशन कोविड नाइनटीन की वैक्सीन की? बिल्कुल। यूएस का फार्मास्यूटिकल जायंट फाइजर, जिसको ऑलरेडी यूनाइटेड किंगडम और बहरीन में वैक्सीन के यूज के लिए अप्रूवल मिल चुका है, अब वो इंडिया में अप्लाई कर रहा है अप्रूवल के लिए। ओके, तो भाई फाइजर अप्लाई कर चुका है अपनी वैक्सीन को इंडियन मार्केट में उतारने के लिए, और यहाँ पे कोविशील्ड जो सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया, ये आपका एस्ट्राजेनेका वाली जो वैक्सीन है ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी वाली, उसके लिए भी अब यहाँ पे अप्लाई कर दिया गया है। अगर आप देखो ऑक्सफोर्ड वाली कोविड नाइनटीन वैक्सीन की, तो उसके फेज थ्री क्लिनिकल ट्रायल अभी बहुत जोरों शोरों से चल रहे हैं, जिनको Indian Council of Medical Research भी को स्पॉन्सर कर रहा है। एस्ट्राजेनेका के ट्रायल्स केवल इंडिया में नहीं, यूनाइटेड किंगडम और ब्राजील में भी चल रहे हैं। इमरजेंसी रिस्पॉन्स के अंदर already Indian Council of Medical Research से परमिशन लेके Serum Institute of India 40 million doses बना चुका है इस एस्ट्राजेनेका वाली कोविशील्ड वैक्सीन की। तो अब डोजेस 40 मिलियन बन के खड़-, पड़ी हुई हैं, तो बेचना तो है ना, पैसा तो कमाना है ना, तो इमरजेंसी यूज मिल जाएगा, वैक्सीन बिक जाएँगी, कंपनी को फायदा हो जाएगा। अभी कंपनी के फायदा होने में प्रॉब्लम ना हो, बस इस वैक्सीन के कोई उल्टे सीधे आफ्टर इफेक्ट्स निकल के ना आए। तो यहाँ पे देखिए एप्लीकेशन क्या बोल रही है। So in the national interest we request you to grant us emergency use authorisation of Covishield based on our application and in view of immediate need for a safe, effective, programmatic, suitable and affordable vaccine for our country. ठीक है भाई, इनके हिसाब से ये वैक्सीन सूटेबल है, अफोर्डेबल है, एफिशिएंट है। भगवान करे एफिशिएंट ही हो, क्योंकि कोविड नाइनटीन की प्रॉब्लम जिस चीज से सॉल्व हो जाए, भले वो थोड़ी महँगी हो तो भी चलेगा। Drug controller general of India की बात की जाए तो this is a department of central drugs standard control organisation of the government of India. ये ड्रग्स को, ड्रग्स के लाइसेंसेस को अप्रूवल देता है। तो जो ड्रग्स जो ब्लड और ब्लड प्रोडक्ट से रिलेटेड हैं, वैक्सीन से रिलेटेड हैं, इनको अप्रूवल देता है। Drug controller general of India ministry of health और फैमिली वेलफेयर के अंदर आता है। Drug controller general of India manufacturing, sales, import और डिस्ट्रीब्यूशन को रेगुलेट करता है इंडिया में। ठीक है, तो भाई ये है पूरा पूरा। अच्छा एक और बात, फाइजर वाली जो वैक्सीन है ना, उसके लिए प्रॉपर इंफ्रास्ट्रक्चर अवेलेबल नहीं है इंडिया में। अभी माइनस पचास डिग्री पे स्टोर करने का इंफ्रास्ट्रक्चर इंडिया के पास नहीं है। लेकिन ये जो आपकी सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया की जो ऑक्सफोर्ड एस्ट्राजेनेका वाली यूनिवर्सिटी, इसके लिए 203% चाहिए, उसका इंफ्रास्ट्रक्चर है इंडिया में। जनरल स्टडीज पेपर 2 में ये चीज आपको काम आएगी।
फिर नेक्स्ट एक छोटी सी न्यूज़ है, हालांकि ये लोकल स्टेट न्यूज़ है। मध्य प्रदेश ने बोला है कि हम एक लाख माल नूरिश चिल्ड्रन को ट्रीट करेंगे। इसको बोला था S A M, severe acute malnutrition. Madhya Pradesh government ने बोला है कि भैया कोरोना वायरस के बाद ये जो सीवियर एक्यूट माल न्यूट्रिशन है वो बहुत तेजी से बढ़ने वाला है। प्रेडिक्शन मॉडल्स के हिसाब से जस्ट लॉकडाउन से पहले नंबर ऑफ जो एस ए एम केसेस थे स्टेट में दे वर अप्रोक्सीमेटली 81,000 और कोविड नाइनटीन के बाद सुनने में आ रहा है कि एक लाख होंगे। तो प्रिडिक्शन मॉडल्स के हिसाब से एक लाख एस ए एम केसेस को मध्य प्रदेश प्रोएक्टिव बेसिस पे सॉल्व करने की कोशिश करेगा, बट कहीं ना कहीं एक लाख से बहुत ज्यादा होंगे सीवियर एक्यूट माल न्यूट्रिशन के केसेस। लेकिन चलिए सरकारें कुछ तो करनी है। तो स्वाति मीना नायक जी ये डायरेक्टर हैं women and child development for MP की, इन्होंने बोला है कि हमने already severely acute malnourished children लगभग 77,681 को आइडेंटिफाई किया है और 467 मॉडरेटली एक्यूट माल न्यूट्रिशन वाले चिल्ड्रन को आइडेंटिफाई किया है। आगे आने वाले इस महीने में 22,000 चिल्ड्रन को हम लोग और आइडेंटिफाई करेंगे और इन एक लाख लोगों को, इन एक लाख बच्चों को जो कि सीवियर एक्यूट माल न्यूट्रिशन से गुजर रहे हैं, इनको हम लोग ट्रीट करेंगे, इनको हम लोग मेडिकल ट्रीटमेंट प्रोवाइड कराएंगे। लैंसेट आर्टिकल छपा था जुलाई 27 को, जिसमें बोला गया था कि 14.3% राइज होगा in the prevalence of moder-, moderate to severe wasting among children जो कि 5 साल से कम में है, कोविड नाइनटीन रिलेटेड लॉस की वजह से। और कहीं ना कहीं चाइल्ड मॉर्टेलिटी बढ़ेगी, 10,000 डेथ्स होंगी हर महीने पूरी दुनिया में। तो ये सब चीजें हैं दोस्तों। यहाँ पे होशंगाबाद डिस्ट्रिक्ट में एक पायलट प्रोजेक्ट चलाया गया था यूनिसेफ के द्वारा, एक ब्लॉक में होशंगाबाद डिस्ट्रिक्ट की, और यहाँ पे गवर्नमेंट ने अपनी स्ट्रेटजी को लॉन्च किया ताकि न्यूट्रिशनल केयर प्रोवाइड किया जा सके और वल्नरेबल चिल्ड्रन को रिहेबिलिटेशन प्रोवाइड किया जा सके। तो इस पायलट प्रोजेक्ट को जो कि यूनिसेफ ने चलाया था एक ब्लॉक में होशंगाबाद डिस्ट्रिक्ट में, इसके रिजल्ट के बेसिस पे मध्य प्रदेश की सरकार ने बोला कि हम वल्नरेबल चिल्ड्रन को न्यूट्रिशनल केयर और रिहेबिलिटेशन देंगे। और ये सब किसके अंदर दिया जाएगा? Integrated management of acute nutrition के अंदर, जहां पे आइडेंटिफिकेशन होगा वल्नरेबल चिल्ड्रन का, community supervised feeding and monitoring होगी हेल्थ स्टेटस की, मदर्स ग्रुप बनाए जाएंगे, एडोलेसेंट गर्ल्स को हेल्प दिया जाएगा, फ्रंटलाइन वर्कर्स को ट्रेन किया जाएगा कि वो भाई लोगों के लिए ऑन ग्राउंड जाके काम कर सकें। जनरल स्टडीज पेपर 2 में ये चीज आपको काम आएगी। आज की फाइनल न्यूज, भाई मनामा डायलॉग हो रहा था बहरीन में, और उस मनामा डायलॉग में सऊदी अरेबिया के प्रिंस इजराइल के रिप्रेजेंटेटिव के अगेंस्ट चिल्ला पड़े। मनामा डायलॉग क्या है? ये एनुअली होता है किंगडम ऑफ बहरीन के मनामा नाम के शहर में। यहाँ पे ये दर्जनों government officials, businessman, international figures, economist, political and strategic thinkers from Asia, Africa, North America, Latin America, Europe मिलते हैं बहरीन की कैपिटल मनामा में और अपने व्यूज को एक्सचेंज करते हैं ऑन रीजनल सिक्योरिटी चैलेंजेस।
ओके, ये आपको यहाँ पे नजर आ रहा है इसराइल। ओके, अगर आप बहरीन की बात करो तो यहाँ पे जहाँ पे मैं डॉट लगा रहा हूँ ना, यहाँ पे कहीं पे आपको बहरीन नजर आएगा। हालांकि ये लंबा मार्कर है तो बड़ा दिख रहा है, बहरीन बहुत छोटी सी कंट्री, इतने छोटे में दिखाई नहीं देगी। तो ये प्रोमिनेंट सऊदी प्रिंस ने इसराइल को क्रिटिसाइज किया है एक बहरीन सिक्योरिटी समिट में। उन्होंने साफ साफ बोला है कि भाई आप अपने इश्यूज को पैलेस्टीन के साथ क्यों नहीं सॉल्व करते हो। कहीं ना कहीं एक बहुत लंबे समय से पैलेस्टीन का इशू पेंडिंग चल रहा है। पैलेस्टीन अभी रिसेंटली जो पीस डील हुई ना इसराइल की, किसके किसके साथ, यूएई के साथ और बहरीन के साथ, इस पीस डील के बाद इसराइल को ये उम्मीद है कि सऊदी अरेबिया के साथ भी हमारे रिश्ते अच्छे हो जाएंगे। कहीं ना कहीं बैक एंड से भी सऊदी अरेबिया की तरफ से ऐसे सिग्नल्स आए हैं कि हाँ भाई हम इसराइल के साथ रिश्ते अच्छे कर लेंगे। लेकिन इस डील में सऊदी प्रिंस तुर्की फैजल का क्या बोलना है कि भैया आप ने भले ही यूएई और बहरीन के साथ अपने टाइज को नॉर्मलाइज कर लिया, लेकिन ये जो आपकी इतनी लंबी डेकेड्स लॉन्ग कॉन्फ्लिक्ट चल रही है ना इसराइल और पैलेस्टीनियन के बीच में, ये सही नहीं है। ये जो कंट्रीज आपके साथ आ रही है ना, कहीं ना कहीं पैलेस्टीन इनको धोखाधड़ी की तरह देख रहा है, बिट्रेयल टू their cause देख रहा है। और इसराइल जो अपने आप को peace loving upholder of high moral principle बताता है, ये सही नहीं है। ये वेस्टर्न कॉलोनाइजिंग पावर है जो कि पैलेस्टीन के कंसंट्रेशन कैंप्स चला रखे हैं, इनको दबा रखा है और सिक्योरिटी के नाम पे आप पैलेस्टीन के लोगों को दबा रहे हो, ये सही नहीं है। ये बोला है किसने? सऊदी प्रिंस ने। फिर सऊदी प्रिंस ने इसराइल के अनडिक्लेयर्ड न्यूक्लियर वेपन्स के आर्सेनल को भी क्रिटिसाइज किया है, ठीक है। तो ये सब बातें बोली गई हैं। फिर ये बोला है कि इसराइल की government unleashing their political minions and their media outlets from other countries to denigrate and demonise Saudi Arabia. तो कुल मिला के ये जो रिप्रेजेंटेटिव आया है ना, ये जो रिप्रेजेंटेटिव स्टेटमेंट आया है सऊदी प्रिंस का इसराइल के अगेंस्ट, इसराइल के जो रिप्रेजेंटेटिव थे कुछ समय तक तो पचा ही नहीं पाए, इसराइल की तरफ से कोई काउंटर डायलॉग गंदा आया नहीं, बट कहीं ना कहीं ये स्टेटमेंट ये बताता है कि हो सकता है कि ऐसा जो लग रहा था कि इसराइल और सऊदी अरेबिया के रिश्ते एकदम से बहुत अच्छे हो जाएंगे, वो शायद ना हो। तो ये था आज की इंपॉर्टेंट न्यूज़ दोस्तों। I hope आपको पसंद आई हो। Thank you for watching. General studies paper one में आपको काम आएगी। Have a great day.